नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है nifty Bank Nifty की post market analysis के अंदर में। और इस वीडियो में nifty Bank Nifty के अलावा आपके लिए दो स्टॉक और लेके आए हैं जिसपे आप कल इंट्राडे की स्विंग पोजीशंस के ऊपर नजर बना सकते हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, जिसमें देखेंगे nifty Bank Nifty और साथ में IndusInd बैंक और Bandhan Bank के बारे में देखने की कोशिश करेंगे कि ये स्टॉक्स में किन लेवल्स पे आपको कल ट्रेडिंग करनी चाहिए, कहां पे स्टॉप लॉस रखना चाहिए, कहां पे आप इसको टारगेट बुक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम vipul kaushik है और मैं पिछले बीस सालों से stock market को जी रहा हूँ। पिछले पांच साल में पांच हजार से ज्यादा स्टूडेंट्स को पढ़ा चुका हूँ। मास्टर क्लासेस बहुत ही जल्दी ऑन होने वाली, जिसका शेड्यूल जाने के लिए आप हमारे नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, ताकि आपको इन्फॉर्मेशन टाइम पे मिलते रहे। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, बेल नोटिफिकेशन हिट रखिएगा ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन डेली आपसे मिल सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। इसलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं nifty Bank Nifty का हाल क्या रहा। nifty आपके सामने, मैंने आपको कहा था कि बजट के बाद बाजार ने बाजार बजट को welcome किया है और बाजार एक अच्छी खासी रैली की तरफ चल रहा है। आप देखिए बाजार अपने बहुत ही बढ़िया चाल को आपके सामने लेके चल रहा है। बाजार आज भी बहुत ही शानदार चला है, बड़ी स्ट्रांग सी बुलिश कैंडल आज भी देखने को मिल रही है यहाँ पे, और ये बता रहा है कि बाजार एक अच्छी खासी रेंज में निकल रहा है। गाइस, मैंने आपको पहले कहा था सत्रह हजार चार सौ चौबीस का अब सपोर्ट बन जाएगा बाजार के अंदर में। अगर सत्रह चार सौ चौबीस के नीचे मार्केट आती है तो वहां सोचेंगे कि बाजार में कोई गिरावट आ सकती है। तो इसलिए सत्रह हजार चार सौ चौबीस का एक बढ़िया सा लेवल हमारे लिए बन जाता है। अब यहाँ पे कौन से लेवल कल हो सकते हैं nifty को ट्रेड करने के लिए, वो देख लेते हैं कि बाजार पूरे दिन एक बढ़िया सात सौ के आसपास में खुला और वहीं एक रेंज में बाजार चला है, बहुत ही स्लोली स्टेडली मार्केट ऊपर गई है। अब यहाँ पे जो लेवल एनालिसिस रहेगी nifty के लिए मैं आपको लिख के दे देता हूँ, प्लीज आप इसको नोट कर लीजिएगा। अब जो पोजिशनल स्टॉप लॉस nifty के लिए रहने वाला है वो रहने वाला है हमारा सत्रह हजार सिक्स एटी नाइन, छह सौ नब्बे के आसपास का अब हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा, जो स्विंग ट्रेडिंग के स्टॉप लॉस करने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर छह सिक्स एटी नाइन के नीचे जाएगा तो फिर हम इस पे थोड़ा सेलिंग देख सकते हैं, पर नीचे के लेवल सिक्स एटी नाइन के नीचे ही होंगे। अब इसके ऊपर में कल बाजार सत्रह हजार आठ सौ तीस, आठ सौ बत्तीस के ऊपर अगर बाजार खुल जाता है तो यहाँ पे जो लेवल एनालिसिस निकल के आएगी वो फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा सत्रह हजार आठ सौ अट्ठानवे का, दूसरा टारगेट रहेगा हमारा सत्रह हजार नौ सौ सत्तावन का और तीसरा टारगेट रहेगा हमारा अट्ठारह हजार नब्बे का। तो ये हमारे टारगेट रहने वाले हैं ऊपर के लिए nifty के लिए। और इसके बाद अगर हम bank nifty को देखने की कोशिश करें तो bank nifty के हाल भी कुछ बहुत ही शानदार दिखाई दिए हैं। और bank nifty कैसी दिखती है, चलिए bank nifty के चार्ट को देख लेते हैं। bank Nifty उनतालीस हजार चार सौ उनसठ, thirty nine thousand four hundred forty nine के आसपास शानदार तरीके से ट्रेड करती हुई। तो यहाँ पे अगर bank nifty के लेवल्स की बात की जाए तो वो क्या बनते हैं, क्या कहां से bank Nifty breakout करेगी। देखिए जो breakout होगा bank Nifty के ऊपर में वो रहेगा उनतालीस हजार छह सौ सात के ऊपर में। ये मेहनत आपके लिए कर चुका हूँ, सीधे लेवल एनालिसिस आपको दे रहा हूँ। अपनी स्टडी करने के बाद, अपने मैच करने के बाद ही ट्रेड लीजिएगा। दिए गए लेवल एनालिसिस पे ट्रेड करते हैं, कोई जिम्मेदारी नहीं है, बट मुझे लगता है आपसे शेयर करनी चाहिए। आप पसंद करते हैं इनको तो आपसे शेयर कर रहा हूँ, राइट। ठीक है, उनतालीस हजार छह सौ सात के ऊपर में ही breakout रहेगा। इसके ऊपर अगर bank Nifty चलती है तो फिर फर्दर breakout आने को दिखता है और जो ऊपर के टारगेट हमारे फिर यहाँ से दिखाई देंगे उनतालीस हजार आठ सौ पे पहला रेजिस्टेंस होगा, यही पहला टारगेट भी होगा। फिर bank nifty हमारी फोर्टी थाउजेंड और चालीस हजार दो सौ के लिए bank nifty जाती दिखाई देती है। अगर उनतालीस हजार छह सौ के नीचे में अगर bank nifty टूट जाती है तो जो पहला सपोर्ट हमें मिलेगा उनतालीस हजार चार सौ दो पे पहला सपोर्ट रहेगा, उनतालीस हजार दो सौ चार पे दूसरा सपोर्ट रहेगा और उनतालीस हजार छह पे तीसरा सपोर्ट रहेगा। तो बेसिकली उनतालीस हजार का मेजर सपोर्ट बन गया है गाइस। तो यहाँ पे जो ट्रेडिंग कल के दिन में अगर करनी होगी तो उनतालीस हजार छह सौ सात के ऊपर चलता है तो bank nifty को बाय कर सकते हैं, उनतालीस हजार छह सौ सात के नीचे चलता है तो bank nifty में शॉर्ट की पोजीशंस बना सकते हैं इसको स्टॉप लॉस लेके, ठीक है। तो बेसिकली आप देख लेते हैं कि हम Bandhan Bank और IndusInd Bank में क्या पोजीशंस बनती दिखाई दे रही हैं, यहाँ पे किन लेवल्स के ऊपर हम काम कर सकते हैं। IndusInd Bank आज छह परसेंट के आसपास चलता दिखा है, Bandhan Bank भी कुछ आधे परसेंट के आसपास चला है, ठीक ठाक से लेवल रहे हैं। और अगर Bandhan Bank के से पहले अगर IndusInd Bank को देखा जाए तो IndusInd Bank एक बढ़िया से चार्ट पैटर्न पे चल रहा है गाइस। देखिए बड़ा अच्छे से इसको देखने की कोशिश करेंगे ताकि समझ में आए कि इस स्टॉक को आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर डेली चार्ट पे इस स्टॉक को देखने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं एक बढ़िया सा सपोर्ट ये स्टॉक बनता बना बना के चल रहा है। आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया सपोर्ट को इस स्टॉक ने मैनेज किया है और यहाँ पे एक सही सा एक breakout भी होता दिखाई दे रहा है, इस लेवल के ऊपर ही क्लोजिंग है। तो यहाँ पे 961 के ऊपर में इसका अगर हम breakout देखने की कोशिश करें तो breakout अबव 961 जिसको भी क्रॉस कर चुका है, 968 की इसकी क्लोजिंग है। तो 961 के ऊपर में breakout रहेगा तो स्टॉप लॉस बिलो 961 ही मैं लगाने वाला हूं। और यहाँ पे जिन टारगेट्स के लिए मैं प्ले करने वाला हूँ वो रहेगा 992, 1024 एंड 1056। 961 के अगर नीचे में खुलता है इसके नीचे तो फिर इसको पहला सपोर्ट 930 के आसपास मिलेगा, दूसरा सपोर्ट 900 के आसपास में और 870 के आसपास, जिसके चांसेस थोड़े कम दिखाई देते हैं। और फिलहाल ये स्टॉक ऊपर की तरफ जाता दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको 961 का एक पोजिशनल स्टॉप लॉस लगा देना चाहिए या दो चार पाँच रुपये नीचे में इसका छोटा सा स्टॉप लॉस आप ले सकते हैं। और अगला स्टॉक अगर देखिए Bandhan Bank की क्या पोजीशन दिखाई देती है, Bandhan Bank में क्या ट्रेड हम ले सकते हैं वो देखने की कोशिश करते हैं, कौन से लेवल पे हम Bandhan Bank को ट्रेड करने की सोच सकते हैं। Bandhan Bank भी अच्छा खासा एक आप ये मान के चलिए कि एक रेजिस्टेंस को पार करता दिखाई दे रहा है, एक अच्छे खासी ट्रेंड लाइन के ऊपर ही क्लोजिंग होती दिखाई दे रही है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे इसका एक breakout तो हो गया है, तब इसके ऊपर चलता है, इसको रिस्पेक्ट करता है तो मेरे हिसाब से Bandhan Bank में अच्छी खासी पोजीशंस बन जाती हैं। और Bandhan Bank का जो breakout होना चाहिए वो breakout का प्राइस हैगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, तीन सौ चौबीस के ऊपर में इसमें अच्छी खासी तेजी मिलनी चाहिए। और इसके ऊपर निकलता है तो पहला टारगेट मेरा तीन सौ बयालीस रुपये का, तीन सौ साठ रुपये के लिए मैं ट्रेड करने वाला हूँ और फाइनली तीन सौ अस्सी रुपये के लिए ट्रेड करने वाला हूँ। तीन सौ चौबीस के अगर नीचे निकलता है तो फिर पहला सपोर्ट मेरा तीन सौ छः रुपये के आसपास करेगा, जो ये दिखाई दे रहा है आपको। और तीन सौ छः रुपये के आसपास में मेजर सपोर्ट 289 का 272 आएगा, जिसके चांसेस अब थोड़े से कम दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे जो मेरा breakout ट्रेड रहेगा Bandhan Bank के लिए 324 के ऊपर ही लेने वाला हूं। तो ये रहा गाइस आपके लिए nifty, bank nifty और Bandhan Bank और IndusInd Bank का लेवल एनालिसिस। घर जाइए, अपने एनालिसिस कीजिए, अपने पूरे टूल्स खोल लीजिए, अपनी स्टडी देखिए, आपकी स्टडी क्या मैच करती है इसके साथ में। अगर आपकी स्टडी मैच करती है ट्रेड लीजिए, नहीं मैच करती है इग्नोर कीजिए। फिर किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलेंगे आपको। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को हिट करना बिल्कुल ना भूले, तभी हम रोज मिल सकते हैं ऐसी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो दोस्तों से शेयर करना ना भूले, क्योंकि नॉलेज पे सबका अधिकार है। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि यूट्यूब को भी समझ में आए कि इस वीडियो के ऊपर कुछ हलचल है, लोगों को ये कंटेंट पसंद आ रहा है। मेरी मेहनत को रिकॉग्नाइज करने के लिए, अप्रिशिएट करने के लिए आप एक लाइक प्रेस कीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट हो जाऊं आपको मोटिवेट करने के लिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद।